नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। साथियों, आज की वीडियो इंग्लिश के उन स्टूडेंट्स के लिए रहने वाली है जो Reet सेकंड ग्रेड और फर्स्ट ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं। स्टूडेंट्स, मैं आपको बताना चाहूँगा Reet सेकंड ग्रेड और फर्स्ट ग्रेड के अंदर इंग्लिश के अंदर एक ऐसा टॉपिक लगता है जिससे हर बार एग्जामिनेशन के अंदर पाँच से छः क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और उस टॉपिक का नेम है methods and approaches in English. तो स्टूडेंट्स, आज की जो वीडियो है वो इसी टॉपिक पे रहने वाली है, methods and approaches in English. Methods and approaches in in English पर मैं 80 क्वेश्चंस लेकर के आया हूँ और आंसर सहित लेकर के आया हूँ। उम्मीद करता हूँ ये आगे आने वाले एग्जामिनेशंस के अंदर ये वीडियो आपकी बहुत ज़्यादा मदद करेगी। अगर आप इंग्लिश के स्टूडेंट्स हो, Reet सेकंड ग्रेड और फर्स्ट ग्रेड की तैयारी कर रहे हो तो इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। स्टूडेंट 80 क्वेश्चंस है तो हो सकता है वीडियो थोड़ी लंबी चली जाए, ज़्यादा लंबी जाएगी तो इस वीडियो को दो पार्ट के अंदर आपके सामने पेश की जाएगी। तो स्टूडेंट्स, आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और साथ ही स्टूडेंट्स, अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स के अंदर मुझे ज़रूर बताइएगा, इसकी पीडीएफ भी मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। तो स्टूडेंट्स देखिए, आज की जो वीडियो है methods and approaches in English, जिसके 80 क्वेश्चंस है और हस्तलिखित क्वेश्चंस है, मेरे मेरे द्वारा बनाए गए क्वेश्चंस है जो कि आगे आने वाली एग्जामिनेशंस के अंदर बहुत ज़्यादा मदद करने वाली है। तो स्टूडेंट्स देखते हैं, पहला जो क्वेश्चंस है वो कि what are the traditional method of teaching English, कि टीचिंग इंग्लिश का जो ट्रेडिशनल जो मेथड्स है वो कौन से हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स, तीन methods, direct method, translation method और ग्रामर मेथड, ये तीनों के तीनों क्या है, ये ट्रेडिशनल मेथड है, पारंपरिक मेथड है किसके, इंग्लिश टीचिंग से। अगला दूसरा क्वेश्चन है कि the soul of the language is, कि लैंग्वेज की जो सोल है, आत्मा है, वो किसको कहा जाता है, तो स्टूडेंट्स ग्रामर को कहा जाता है। अगला देखिए, मदर टंग या मदर लैंग्वेज is called, ये क्या कहा जाता है, फर्स्ट लैंग्वेज, कि मातृभाषा जो है या मदर टंग जो माइड भाषा है उसको क्या कहा जाता है, फर्स्ट लैंग्वेज कहा जाता है। अगला क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, much stress is laid on listening and speaking, कि ज़्यादा स्ट्रेस डाला जाता है, ज़्यादा जोर डाला जाता है किस पे, लिसनिंग पे और स्पीकिंग पे इन इंग्लिश। इंग्लिश के अंदर ये कौन सा मेथड है, डायरेक्ट मेथड। तो ध्यान रखिएगा, डायरेक्ट मेथड में ज़्यादा स्ट्रेस किस पे डाला जाता है, लिसनिंग पे और स्पीकिंग पे स्ट्रेस डाला जाता है। अगला देखिए question number five, to get the command over English, कि इंग्लिश पर कमांड प्राप्त करने के लिए वन शुड गेट कमांड, कि कमांड ओवर, कि कोई भी व्यक्ति है उसको किसके ऊपर कमांड होनी चाहिए, कि to get the command over English, कि इंग्लिश पे कमांड करने के लिए जो भी व्यक्ति चाहता है कि वो इंग्लिश पे कमांड करे तो उसको क्या करना चाहिए, किस पे कमांड होनी चाहिए, उसकी कमांड होनी चाहिए एल एस आर डब्ल्यू पे। कहने का मतलब क्या है, एल एस आर डब्ल्यू को आप क्या बोल सकते हो, रिप्रोडक्टिव या रिसेप्टिव स्किल्स पे, या प्रोडक्टिव या क्रिएटिव स्किल्स के ऊपर। तो अगला देखिए question number six, the bilingual method was developed by, जो बाइलिंगुअल जो मेथड है वो किसके द्वारा डेवलप किया गया, प्रोफेसर डोडसन के द्वारा किया गया। अगला देखिए, which method can successfully be used for all levels, कि कौन सा मेथड है जो सफलतापूर्वक यूज किया जा सकता है सभी स्तर पे, तो वो मेथड है Bilinguial Methods. अगला क्वेश्चन देखिए, the main difference between bilingual and translation method, कि मुख्य डिफरेंस क्या है बाइलिंगुअल और ट्रांसलेशन मेथड में। तो ध्यान रखिएगा, बाइलिंगुअल जो मेथड है उसका, उसके अंदर क्या, क्या होता है, देखिए bilingual method makes use of the mother tongue is restricted manner, कि बाइलिंगुअल है उसके अंदर जो मदर टंग का यूज है वो रेस्ट्रिक्टेड मैनर में किया जाता है, बहुत ही कम किया जाता है, नए के बराबर किया जाता है। जबकि ट्रांसलेशन मेथड के अंदर क्या होता है, teacher only uses the mother tongue, कि टीचर केवल मदर टंग का यूज करता है, मदर टंग यानी कि मेथड का यूज ही करता है। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर यानी कि nine, the structural approach to English is teaching the learner certain selected structure in a certain order, who says it. ये जो कथन है वो किसने कहा, सी एस भंडारी ने कहा। क्वेश्चन नंबर दस देखिए, विच मैक्सिम, की कौन सी कहावत is regarded the most suitable for teaching grammar, कि मोस्ट सूटेबल है टीचिंग ग्रामर के लिए, या कौन सी जो प्रकार है वो मोस्ट सूटेबल है ग्रामर टीचिंग के लिए, तो इंडक्टिव और डिडक्टिव। अगला देखिए, institute of English language teaching is situated, कि इंग्लिश टीचिंग का जो इंस्टीट्यूट है वो कहाँ सिचुएट है, हैदराबाद के अंदर। अगला क्वेश्चन है मेथड ऑफ, अगला है मेथड ऑफ प्रोनाउंसिएशन टीचिंग, कि प्रोनाउंसिएशन टीचिंग का क्या मेथड है, एक तो है इमिटेशन मेथड, दूसरा है फोनेटिक मेथड, तीसरा है सब्सिडरी मेथड। नेक्स्ट क्वेश्चन है which one helps in the all round development of the pupils, कि कौन है जो यानी हेल्प करता है ऑल राउंड डेवलपमेंट में, प्यूपिल्स मतलब यानी जो स्टूडेंट्स है, विद्यार्थी है, उनकी ऑल राउंड डेवलपमेंट में कौन मदद करता है, टीचिंग ऑफ पोइट्री है वो ऑल राउंड डेवलपमेंट में हेल्प करता है। अगला देखिए, which approaches give stress कौन सी अप्रोचेज है वो स्ट्रेस डालती है ऑन ईयर्स ट्रेनिंग, यानी कि कान की ट्रेनिंग पे यानी कि जोर डालती है, उसका नाम है ऑडियो लिंगुअल अप्रोच। अगला क्वेश्चन नंबर पंद्रह कि the English teacher should adopt, English teacher को अडोप्ट करना चाहिए मैनी अप्रोचेज। क्या अडोप्ट करना चाहिए? बहुत सारी अप्रोचेज अडोप्ट करनी चाहिए टू रीच हिज गोल। क्या प्राप्त करने के लिए? अपना गोल प्राप्त करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है language is the flesh, language क्या एक चमक है एंड ब्लड है ऑफ ह्यूमन कल्चर, यानी ह्यूमन कल्चर की। वू सेड इट, ये सेंटेंस किसने कहा? एनक्लोपीडिया ब्रिटानिया ने कहा। अगला loud reading is known as, loud reading किस नाम से जानी जाती है? ओरल रीडिंग के नाम से भी जानी जाती है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है कम्युनिकेटिव अप्रोच, कम्युनिकेटिव जो अप्रोच है वो एम्फेसाइज, वो किस पे एम्फेसाइज करती है? ऑन लर्निंग बाय यूज, कि कम्युनिटी कम्युनिकेटिव अप्रोच है वो जोर डालती है कि उसे केवल किस से यानी सीखा जा सकता है, कि यूज के माध्यम से ही सीखा जा सकता है। अगला देखिए विच मेथड इज कॉल्ड, कौन सा मेथड है जिसे पुकारा जाता है द सप्लीमेंट्री, मतलब पूरक ऑफ द डायरेक्ट मेथड, यानी डायरेक्ट मेथड का सप्लीमेंट्री किसको पुकारा जाता है, कौन से मेथड को? तो सब्स्टिट्यूशन मेथड को यानी पुकारा जाता है। अगला देखिए सिचुएशनल अप्रोच के प्रतिपादक कौन है? ए एस हॉर्नबाई। अगला जो नेक्स्ट क्वेश्चन है the term communicative function of language, ये रेफर्स टू, ये किसके लिए आया है? Forming a question, question form करने के लिए। अगला प्रश्न देखिए communicative language teaching, communicative language teaching क्या है? ए लर्नर सेंटर अप्रोच है। कम्युनिकेटिव लैंग्वेज क्या है? जो लर्नर सेंटर्ड अप्रोच बोला जाता है। इन कम्युनिकेटिव अप्रोच में क्या होता है? कम्युनिकेटिव अप्रोच के अंदर क्या होता है? टीचर है वो क्रिएट सिचुएशन, सिचुएशन क्रिएट करता है टू प्रमोट कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन को प्रमोट करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है इन विच टीचिंग मेथड, कौन से यानी टीचिंग मेथड में words of the sentence are substitute by other words, तो इसका कौन सा यानी मेथड हो जाएगा? इस सब्सटीट्यूशन टेबल मेथड हो जाएगा। अगला पच्चीसवां प्रश्न, इन बाइलिंगुअल मेथड की बाइलिंगुअल मेथड में ट्रांसलेशन इज डन, ट्रांसलेशन किया जाता है बाय द टीचर, टीचर के द्वारा only to explain the subject matter. केवल बाइलिंगुअल मेथड में ट्रांसलेशन वैसे यानी एकदम रेस्ट्रिकेटेड है, लेकिन केवल सब्जेक्ट मैटर को एक्सप्लेन करने के लिए टीचर के द्वारा ही किया जाता है ट्रांसलेशन। अगला देखिए डिक्टेशन, जिसको श्रुतलेख बोलते हैं, gives oral and aural experience to students, students को ओरल और औरल एक्सपीरियंस देता है। अगला क्वेश्चन है डॉक्टर वेस्ट यानी कि जो है वो system lays stress on, doctor West system है वो किस पे स्ट्रेस देता है? साइलेंट रीडिंग पे। अगला doctor West method develops, doctor West का जो मेथड है वो क्या डेवलप करता है? Reading habits of students. Next question है according to doctor West speech and reading vocabulary should have minim-, minimum, यानी डॉक्टर वेस्ट के अनुसार स्पीच और रीडिंग जो वोकेबलरी है वो मिनिमम कितनी होनी चाहिए? ग्यारह सौ अट्ठावन से लेकर के पंद्रह हज़ार तक होनी चाहिए। अगला देखिए लैंग्वेज क्या है, is the subject of cramming है। अगला देखिए डॉक्टर West method is based on, doctor West का जो मेथड है वो किस पे बेस्ड है? पहला देखिए, English is a means of international understanding. English क्या है? मीन्स है, साधन है इंटरनेशनल अंडरस्टैंडिंग का और कोऑपरेशन का। दूसरा है यूटिलिटेरियन पॉइंट ऑफ व्यू, यानी कि दृश्य की उपयोगिता का यानी पॉइंट है। अगला सब्सटीट्यूशन टेबल मेथड जो कि अडोप्ट की गई किसके द्वारा? पाल्मर के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है in the structural approach. Structural approach में क्या होता है? Listening and speaking are developed. Structural approach में लिसनिंग और स्पीकिंग है वो डेवलप की जाता है। अगला importance is given to pronunciation, pronunciation को इंपॉर्टेंस दी जाती है। नेक्स्ट है in the audio visual method. Audio visual method में क्या होता है? ऑडियो विजुअल मेथड में learning material is properly selected and graded. अगला है the extensive use of mother tongue, बहुत ज़्यादा मदर टंग का यूज किस में किया जाता है? Grammar translation method के अंदर किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the grammar translation method emphasize on, grammar translation method है वो किस पे जोर देता है? The use of mother tongue पे, कि मदर टंग का ज़्यादा यूज किया जाए, ये Grammar translation method में होता, होता है। अगला in the grammar translation method, grammar translation method के अंदर क्या होता है? Teacher is not the dominating personality. अगला है in the oral method the emphasize on, oral method के अंदर किस पे जोर दिया जाता है? बाइलिंगुअल वोकेबलरी के ऊपर। अगला है इन द ओल्ड मेथड, यानी जो पुराना जो यानी कि ओरल मेथड सॉरी, उसके अंदर क्या होता है? Pupils get lot of exposure, शिष्य है वो बहुत ज़्यादा जानकारी प्राप्त करते हैं किसके बारे में? टू द टारगेट लैंग्वेज के बारे में। अगला है the oral method is, oral method क्या है? लर्नर डायरेक्ट मेथड है। तो स्टूडेंट्स इस तरह से 80 क्वेश्चंस रहने वाले हैं। आज की वीडियो में मैं केवल आपको 40 ही क्वेश्चंस बताऊंगा और इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स के अंदर ज़रूर बताइएगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। नेक्स्ट 40 क्वेश्चंस है वो अगली वीडियोज़ के अंदर आने वाले हैं। Thank you very much.